हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे deled फ़र्स्ट semester के बारे में। आज का दोस्तों जो हमारा विषय है वह है COMPUTER, ठीक है। इसके जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न है उसके बारे में चर्चा करेंगे। जो प्रश्न वही लिए हैं जो इससे पहले एग्जाम में पूछा गया, ठीक है। अगर दोस्तों आप मेरे चैनल पर नहीं आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों के लिए ऐसे वीडियो बनाता रहता हूँ, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो पहला प्रश्न है क्या है, बेसिक्स है, ठीक है। प्रथम गणना करने का यंत्र कौन था, ठीक है। तो दो, दोस्तों उसमें जो COMPUTER में प्रथम गणना करने का यंत्र कौन था, वह अबेकस था। आप सेकेंड प्रश्न देख लेते हैं, COMPUTER का जो शाब्दिक अर्थ क्या है, ठीक है। तो COMPUTER का जो शाब्दिक अर्थ क्या है, गणना करना, ठीक है, मतलब किसी भी चीज़ को गणना करना। अब नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, इसमें क्या दिया है, पार्क्स लाइन, ठीक है, का आविष्कार किसने एवं कब किया था, ठीक है। तो किसने किया था दोस्तों, वो ब्लेक पास्कल थे, ठीक है। कब किया था दोस्तों, सन 1942 में पार्क्स लाइन का निर्माण किया था। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करेंगे, इसमें क्या प्रश्न दिया है, COMPUTER सिस्टम के मुख्य भाग कौन है या कौन से हैं। तो COMPUTER का जो मुख्य भाग है वो तीन या चार होते हैं। पहला है इनपुट डिवाइस, दूसरा है आउटपुट डिवाइस, ठीक है, तीसरा आपका क्या है प्रोसेसिंग यूनिट, और चौथा आपका क्या है मेमोरी यूनिट, ठीक है। अगले प्रश्न हम लोग बात कर लेते हैं, इसमें क्या है, COMPUTER को मुख्यतः किन दो भागों में बांटा गया है। तो COMPUTER को दो भागों में बांटा गया, पहला हार्डवेयर, दूसरा सॉफ्टवेयर, ठीक है। आपका हार्डवेयर में कौन कौन सा आएगा, जैसे आपका सीपीयू हो गया, माउस हो गया, कीबोर्ड है, सब कौन से हार्डवेयर में आएंगे। और आपका सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर में कौन कौन सा आएगा, जैसे एम एस ऑफिस हो गया और जो सॉफ्टवेयर हो गया वो सब आएंगे, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग सेकेंड नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करेंगे, इसमें क्या पूछा है, COMPUTER की प्रथम परिकल्पना कब की गई, ठीक है। तो COMPUTER की जो कल्पना है वो कब, सर्वप्रथम 1833 ईस्वी में की गई थी, और किसने किया था, सर चार्ल्स बैबेज ने किया था, ठीक है। और इन्हीं को ही COMPUTER का जनक सर चार्ल्स बैबेज को जाना जाता है। और अपने अगले प्रश्न देख लेते हैं, COMPUTER किन इलेक्ट्रॉनिक एवं वैद्युत उपकरणों से बना है। तो COMPUTER कौन कौन से बना है, कीबोर्ड, माउस, सीपीयू, ठीक है, मॉनिटर, स्पीकर से मिलकर बना। तो दोस्तों देख लेते हैं इसमें कौन सा प्रश्न पूछा है, COMPUTER में किस भाषा का प्रयोग होता है। तो दोस्तों COMPUTER में बाइनरी भाषा का प्रयोग होता है। अब अगले प्रश्न देखेंगे, COMPUTER शब्द लैटिन भाषा के किस शब्द से बना है। तो COMPUTER जो शब्द है वह लैटिन भाषा के कंप्यूटर शब्द से बना है।
अब हम लोग अगले प्रश्न में बात कर लेते हैं, इसमें क्या प्रश्न पूछा है, COMPUTER की परिभाषा, ठीक है, इसका डिफिनेशन पूछा है, तो चलिए देख लेते हैं। COMPUTER एक क्या है दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक यंत्र है जो मनुष्य द्वारा दिए गए डेटा आंकड़ों को ग्रहण करता है, ठीक है। ये एक इलेक्ट्रॉनिक यंत्र है जो मनुष्य द्वारा दिए गए डेटा आंकड़ों को ग्रहण करता है, उसको क्या करता है, प्रोसेस करता है एवं उनको एकत्रित मतलब संग्रह करता है, तत्पश्चात आवश्यकता पड़ने पर परिणाम प्रस्तुत करता है। तो दोस्तों ये COMPUTER की परिभाषा हो गई। अब एक प्रश्न देख लेंगे, COMPUTER में हार्डवेयर का क्या है, मतलब हार्डवेयर क्या है COMPUTER में। तो COMPUTER के जो यांत्रिक, वैद्युतिक तथा इलेक्ट्रॉनिक भाग COMPUTER हार्डवेयर कहलाते हैं। अब दोस्तों हम लोग अगले प्रश्न में बात करेंगे, इसमें क्या पूछा, इनपुट डिवाइस। चलिए इसके बारे में देख लेते हैं। COMPUTER में जिन डिवाइस द्वारा निर्देश दिए जाते हैं उन्हें इनपुट डिवाइस कहते हैं, ठीक है। COMPUTER में जिस डिवाइस द्वारा क्या करते हैं हम लोग निर्देश देते हैं उसी को इनपुट डिवाइस कहते हैं। और अगले प्रश्न देख लेते हैं, कुछ प्रमुख इनपुट डिवाइस का नाम। तो इंटर इन जो इनपुट डिवाइस के बारे में देख लेते हैं, कीबोर्ड, ठीक है, माउस और स्कैनर। अब दोस्तों हम लोग अगले प्रश्न में बात करेंगे, आउटपुट डिवाइस किन्हें कहते हैं, ठीक है। ये तो इनपुट हो गया जो दिया जा रहा है, मतलब आउटपुट जो आपको प्राप्त हो रहा है। COMPUTER में वे डिवाइस जिसके माध्यम से हम निर्देश का अंतिम निष्कर्ष या परिणाम प्राप्त करते हैं उसे क्या बोलते हैं दोस्तों, उसे आउटपुट डिवाइस कहते हैं, ठीक है। मतलब कि COMPUTER में जो डिवाइस जिसके माध्यम से हम निर्देश का अंतिम निष्कर्ष या परिणाम प्राप्त करते हैं उसी को क्या बोलते हैं, आउट डिवाइस बोलते हैं। अब एक और प्रश्न देख लेते हैं, इसमें पूछा है कि कीबोर्ड, सॉरी दोस्तों कीबोर्ड क्या है। तो कीबोर्ड सब लोग जानते होंगे, एक ऐसा यंत्र है जिसके द्वारा COMPUTER को आवश्यकता या आवश्यक निर्देश प्राप्त किए जाते हैं। मतलब कीबोर्ड पर जो भी टाइप करते हैं तो COMPUTER में वो निर्देश का कार्य करता है। माइक्रो COMPUTER किसे कहते हैं, तो जो आकार में छोटे होते हैं एवं कम गति से कार्य करते हैं। जो आकार छोटा होता है और कम गति से कार्य करते हैं उन्हें माइक्रो या पर्सनल COMPUTER कहते हैं। अब और प्रश्न देख लेते हैं, मिनी COMPUTER. तो यह माइक्रो COMPUTER से बड़ा होता है, जो माइक्रो COMPUTER है उससे बड़ा होता है, उसी को क्या बोलते हैं, मिनी COMPUTER बोलते हैं।
और तुलना में अधिक तेज़ी से कार्य करता है, ठीक है। यह माइक्रो COMPUTER से बड़ा होता है और उसकी तुलना में बहुत ज़्यादा या बहुत तेज़ी से कार्य करता है। यह माध्यम आकार वाले COMPUTER के होते हैं, ठीक है। सॉरी दोस्तों, मध्यम लिखा है, ठीक है, मैंने माध्यम बोल दिया, सॉरी। यह मध्यम आकार वाले COMPUTER होते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करेंगे मेमोरी क्षमता मापने की इकाई क्या है, तो दोस्तों वो किलो बाट है, ठीक है, मेमोरी क्षमता करने की इकाई मापने की। एक और प्रश्न देख लेते हैं, इसमें पूछा है कि बाइनरी प्रणाली क्या है, तो COMPUTER में लगा इलेक्ट्रॉनिक सर्किट केवल मशीनी भाषा ही समझ सकता, इस भाषा में केवल दो ही अंकों, ठीक है, इस भाषा में कौन सा, जो बाइनरी भाषा में सिर्फ दो अंक जीरो एवं एक का ही प्रयोग होता है, इसे बाइनरी प्रणाली बोलते हैं। अगले प्रश्न देख लेते हैं, बिट क्या है, तो बिट बाइनरी डिजिट का संक्षिप्त रूप है, ठीक है, किसका, बाइनरी डिजिट को ही बिट बोलते हैं। और बाइट किसे कहते हैं, तो जो आठ बिट के समूह को बाइट बोलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, इसमें क्या दिया है, ए एल यू क्या है, COMPUTER द्वारा तार्किक एवं अंक की गणना करना ही आपका ए एल यू है। और अगले प्रश्न देख लेते हैं, मोडम क्या है, यह COMPUTER में प्रयोग होने वाली ऐसा यंत्र है जिसके माध्यम से COMPUTER पर टेलीफोन की लाइन द्वारा एक दूर स्थित COMPUTER से डेटा का आदान प्रदान किया जा सकता है, उसे दोस्तों मोडम बोलते हैं। चलिए दोस्त देख लेते हैं इसमें क्या प्रश्न पूछा है कि सीपीयू क्या है, ठीक है, देख लेते हैं इसके बारे में। यह COMPUTER का प्रमुख भाग होता है, किसका दोस्तों, COMPUTER का। इससे COMPUTER का मस्तिष्क कहा जाता है, सीपीयू को COMPUTER का मस्तिष्क भी कहा जाता। कंट्रोल यूनिट का कार्य क्या है, ठीक है, जो कंट्रोल यूनिट है उसका कार्य क्या है, वो माध्यम जिसके द्वारा किसी भी कार्य को नियंत्रित किया जाता है, ठीक है, वह कार्य, वह माध्यम जिसके द्वारा किसी भी कार्य को क्या किया जाता है, नियंत्रित, ठीक है। जैसे इनपुट किए हुए डेटा को प्रोसेसिंग होने पर उसका नियंत्रण करना। अगले प्रश्न देख लेते हैं, एक गीगाबाइट किसके बराबर होता है, तो दोस्तों वो किसके बराबर होता है, वो एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट के बराबर होता है, एक गीगाबाइट। अगले प्रश्न हम लोग बात करेंगे, एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट किसके बराबर होता है? तो वह एक टेराबाइट के बराबर होता है। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, Computer नेटवर्क क्या है? Computer नेटवर्क आपस में जुड़े हुए COMPUTER का एक जाल है, ठीक है, आपस में जुड़े हुए COMPUTER का एक जाल है जो भौगोलिक रूप से अलग अलग रखे हुए होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, वैन का पूरा नाम बताइए। तो क्या है दोस्तों इसका? वाइड एरिया नेटवर्क, ठीक है, जो वैन का पूरा नाम है। अब हम लोग अगले प्रश्न बात करेंगे, इसमें सर्वर के बारे में पूछा है, उसका अर्थ। सर्वर COMPUTER का प्रोग्राम नेटवर्क में स्थित किसी अन्य COMPUTER या प्रोग्राम को सेवा प्रदान करता है। कौन? सर्वर, ठीक है। ब्राउज़र किसे कहते हैं? ब्राउज़र एक ऐसा प्रोग्राम है जो उपभोक्ता एवं वेब सर्वर के बीच संबंध स्थापित करता है। अब URL का पूरा नाम तो क्या है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ठीक है। अब अगले प्रश्न देख लेते हैं, ईमेल अकाउंट क्या है? तो ईमेल अकाउंट में संदेश प्राप्त करने वाले व्यक्ति की पहचान तथा उस वेबसाइट का नाम जिस पर वह अकाउंट खोला गया है होता है। अब नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, इसमें क्या प्रश्न पूछा है, मिनी COMPUTER में रैम की क्षमता क्या होती है? तो जो मिनी COMPUTER है उसमें रैम की क्षमता एक एम बी से दो सौ छप्पन एम बी रैम की क्षमता होती है। डेस्कटॉप क्या है? COMPUTER स्क्रीन की जो पुष्ट पृष्ठभूमि उसे डेस्कटॉप बोलते हैं। माई COMPUTER से आप क्या समझते हैं? माई COMPUTER एक सिस्टम फोल्डर है। क्या है दोस्तों? ये एक सिस्टम फोल्डर है जो डेस्कटॉप पर प्रदर्शित होता है। किस पर दोस्तों? डेस्कटॉप के ऊपर। इसमें डिस्क ड्राइव तथा सिस्टम फोल्डर आइकन्स होते हैं। किस दोस्तों? माई COMPUTER में। एक और प्रश्न देख लेते हैं, रिसाइकिल बिन किसे कहते हैं? ये सबको मालूम होगा, सबके मोबाइल में होगा अभी। रिसाइकिल बिन एक ऐसा सिस्टम या फोल्डर है जिसमें विंडोज़ उन आइटमों को स्टोर करता है जिन्हें डिलीट कर देते हैं। प्रश्न, प्रथम पीढ़ी COMPUTER का समय काल कब से कब तक था? तो दोस्तों वह 1942 से 1955 तक था। नेक्स्ट प्रश्न बात कर लेते हैं, इसमें क्या है, COMPUTER के विकास को कितनी पीढ़ियों में बांटा गया? दोस्तों वह पांच पीढ़ियों में बांटा गया था। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों ख़त्म हो गया। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। अब मैं चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। धन्यवाद।